सो हाय एवरीवन आज हम एम्प्लॉयमेंट चैप्टर करते हैं। सो, सबसे पहले ये देखते हैं कि वर्कर क्या होता है। वर्कर वो होते हैं who are engaged in value addition मतलब जो कोई ना कोई वैल्यू ऐड कर रहे हैं, लगातार प्रोडक्शन कर रहे हैं नेशनल इनकम में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है? उसके बाद कहता है टाइप ऑफ़ वर्कर्स दो टाइप के होते हैं आपके सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर और दूसरा है hired worker self employed worker होते हैं जो अपने बिज़नेस या प्रोफेशन में काम कर रहे हैं। मतलब किसी के अंडर काम नहीं कर रहे, अपने ही प्रोफेशन में काम कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल फार्मर अपने खेत में कर रहा है। हायर्ड वो होते हैं जो किसी ने हायर कर रखे हैं। एग्ज़ाम्पल आपका टीचर्स हैं, ठीक है, या बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में आपका डॉक्टर्स को हायर कर रखा है। हायर्ड वर्कर दो टाइप के होते हैं, कैजुअल वर्कर और आपका रेगुलर वर्कर। कैजुअल वर्कर हो, वो होते हैं जो आपका दिहाड़ी पर जाते हैं, जिनको डेली वेजेस मिलते हैं, जिनको रेगुलर बेसिस पर हायर नहीं कर रखा कि जैसे एक साल या दो साल या मंथली उनको सैलरी मिलेगी, नहीं, नो सोशल सिक्योरिटी गिवन, मतलब कोई भी उनको पेंशन वगैरह या पीएफ वगैरह नहीं मिलता, प्रोविडेंट फंड वगैरह नहीं मिलता। रेगुलर वर्कर वो होते हैं जिनको मंथली सैलरी मिलती है या पैकेज मिलता है ईयरली और रेगुलर बेसिस पर काम करते हैं, सोशल सिक्योरिटीज़ भी दी जाती हैं, पेंशन वगैरह। उसके बाद कहता है लेबर सप्लाई, डिफरेंट वेजेस पर कितने घंटे लेबर काम करने को तैयार है, ठीक है। अब एक और बात को समझना, जैसे फॉर एग्जांपल 2010 में आपका 10 एम्प्लॉय थे, 2011 में भी 10 एम्प्लॉय हैं, तो आपका लेबर सप्लाई जो वो कम हो सकती है आपका एम्प्लॉय सेम रहने पर भी। इसका मतलब ये है कि वो पिछले घंटे ज़्यादा घंटे, पिछले साल ज़्यादा घंटे काम कर रहे थे और अब की बार कम काम कर रहे हैं। तो इसमें हम सिर्फ ये देखते हैं कि एक लेबर कितने घंटे काम करने को तैयार है वेजेस रेट पे। उसके बाद कहता है लेबर फोर्स, जो वर्कर काम करना चाहते हैं और जो काम कर रहे हैं दोनों को हम ऐड करते हैं। वर्क फोर्स वो होता है जो एक्चुअली काम कर रहे हैं। वर्क फोर्स कैसे निकलेगा भाई, नंबर आपका लेबर फोर्स है उसमें से माइनस कर दो जो काम नहीं कर रहे, बात खत्म। अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, इसमें से जो काम कर रहे हैं और काम करना चाहते हैं इसमें से लेस कर दो किसको, वर्क फोर्स को जो काम कर रहे हैं। उसके बाद कहता है पार्टिसिपेशन रेट, मतलब पार्टिसिपेशन का मतलब यहाँ पर ये है कि प्रोडक्शन में कितने लगे हुए हैं, मतलब टोटल पॉपुलेशन में से आपका टोटल वर्क फोर्स जो काम कर रहे हैं इनटू में क्या आ जाएगा आपका हंड्रेड। क्लियर है। उसके बाद आता है, कहता है why percent percentage of female workers low even in urban area. कहता है फीमेल वर्कर्स कम क्यों है, क्योंकि फीमेल वर्कर्स जो है इंडिया में फीमेल एजुकेशन पर ध्यान नहीं दिया जाता। दूसरी बात, फैमिली डिसीजन लेती है रेदर देन ओन डिसीजन। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल कोई शादी करके लड़की आती है तो हम क्या कहते हैं कि अगले कराएँगे तो करा लेंगे इससे जॉब, ठीक है, तो मतलब उसका कोई खुद की मर्जी नहीं चलती, फैमिली डिसीजन लेगी। उसके बाद कहता है fem female low paid and less productive job करती है, मतलब फीमेल्स को हमारी सोसाइटी में कम ही पैसा दिया जाता है और कम प्रोडक्टिव जॉब करती है, कोई अच्छी जॉब नहीं मिलती है।
मतलब मिल तो जाए पर जैसे उनको वेजेस वगैरह भी कम मिलते हैं, ठीक है? तो आपका छोटी मोटी बेचारी जॉब करती हैं, पढ़ाया इतना जाता नहीं। उसके बाद कहता है rate of participation in rural urban area, मतलब आपको जैसे फॉर एग्जांपल इस तरह की टेबल आ जाती है, ठीक है, तो आपको लिखना आना चाहिए आपका कैसे आप इसको टेबल को देख के आप आंसर लिखोगे। मैन जो है वो रूरल एरिया में कितने काम कर रहे हैं, ठीक है, मैन जो है वो अर्बन एरिया में कितने काम कर रहे हैं, आपको लिखना है पहली लाइन में। उसके बाद कहता है आपको वुमेन्स कितना काम कर रही है रूरल एरिया में और अर्बन एरिया में आपका कितना काम कर रहे हैं, फिर टोटल बता देना तीसरी लाइन में, पॉइंट्स में लिखना, ठीक है। वुमेन जो है वो रूरल एरिया में देखो ज़्यादा काम कर रही है एज कंपेयर टू शहरों के। उसका रीज़न ये होता है वो वुमेन जो है गाँव में भैंस वगैरह पालती हैं, उपले वगैरह बनाती हैं, ठीक है, खेतों में काम करती हैं, इसलिए उनका पार्टिसिपेशन रेट जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। अब ये कोई पूछ ले पार्टिसिपेशन रेट जो है मतलब अदर कंट्री के कंपेयर में हमारे यहाँ कम क्यों है? हमारे यहाँ ये है कि हाई डिपेंडेंसी रेशो, दूसरों पे डिपेंड रहते हैं, जैसे टीचर्स हैं वो एक स्कूल पे डिपेंड है, ठीक है, स्कूल अगर नहीं है तो उनको भी जॉब नहीं मिलेगा, ठीक है। उसके बाद कहता है high rate of participation but low level of productivity in rural area, मतलब पार्टिसिपेशन तो हाई है पर low level of productivity in rural area, मतलब वहाँ से कोई ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं निकल के आता, आउटपुट ज़्यादा नहीं निकल के आता, ठीक है, छोटी मोटी ऐसे ही काम करते हैं, ठीक है, जीडीपी में भी ज़्यादा कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते, पावर्टी की वजह से ऐसा ही छोटे मोटे कई काम कर लिए, ठीक है, आउटपुट ज़्यादा नहीं निकलता है। उसके बाद कहता है high rate of participation of women in rural area, कहता है रूरल एरिया में जो है वो वुमेन ज़्यादा काम करती हैं, पर किस पे करती हैं आपका, लो पेड पे करती हैं और लेस प्रोडक्टिव जॉब। उसके बाद आता है जॉबलेस ग्रोथ। देखो जॉबलेस ग्रोथ का मतलब होता है कि प्रोडक्शन तो बढ़ रहा है, ग्रोथ तो हो रही है, पर एम्प्लॉयमेंट नॉट इंक्रीजिंग, मतलब जॉब जो है वो कम हो रही है, एम्प्लॉयमेंट बढ़ नहीं रहा। किसकी वजह से? टेक्नोलॉजी की वजह से। दस लोग काम कर रहे थे उसकी जगह अब एक मशीन ने ले ली, ठीक है, तो आपका जीडीपी तो बढ़ रही पर जॉब कम हो रही है। उसके बाद कहता है why are we relying more on technology and less on employment, मतलब टेक्नोलॉजी पर ज़्यादा विश्वास क्यों करने लगे और आपका एम्प्लॉयमेंट जो वो कम क्यों हो रहा है? क्योंकि ग्रोथ ऑफ कंट्री हिकजैक्ट, मतलब अपहरण कर लिया किसने, एमएनसी ने। मल्टीनेशनल कंपनी जो बाहर से आती हैं वो हमेशा, ये कंपनी हमेशा एफिशिएंट टेक्नोलॉजी के साथ आती हैं और मैन पावर को कम यूज़ करती हैं, ठीक है, मतलब आपका मशीन से सारा काम कराती है, लोगों से काम नहीं कराती, ठीक है। तो ग्रोथ तो हो रही है पर एम्प्लॉयमेंट नहीं बढ़ रहा है। उसके बाद कहता है casualisation of workforce. Casualisation of workforce का मतलब होता है it is a situation when the percentage of casual hired worker increase, मतलब जो दिहाड़ी पर जाने वाले लोग जो है वो बढ़ रहे हैं आपके लगातार। कहता है रीज़न ये है, कहता है ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में तो आपका अपॉर्चुनिटी है नहीं। ऑर्गेनाइज सेक्टर का मतलब ये होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल जहाँ दस या दस से ज़्यादा का ग्रुप काम कर रहा है, जिनको पक्की नौकरियाँ मिली हुई हैं, ठीक है, वहाँ पर तो अपॉर्चुनिटी है नहीं।
कहता है bulk of self employed work work force is found in rural area. गाँव में जो है ज़्यादातर जो लोग हैं वो अपना खुद का कोई धंधा करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल खेतों में काम कर लिया, ठीक है। उसके बाद कहता है अनस्किल्ड वर्कर, जो वर्कर्स हैं उनमें स्किल तो है नहीं तो उनको जॉब कहाँ से मिलेंगी ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में। उसके बाद कहता है फॉर्मल वर्कर्स और इनफॉर्मल वर्कर क्या होते हैं। फॉर्मल वर्कर वो होते हैं जो ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम करते हैं, जहाँ दस या दस से ज़्यादा का ग्रुप होता है। इनफॉर्मल वर्कर्स वो होते हैं जो आपका अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम करते हैं, जिनके पास कोई पक्की नौकरियाँ नहीं है, बस ऐसे ही कॉन्ट्रैक्ट वगैरह पे या फिर ऐसे ही छोटे मोटे काम कर रहे हैं, धंधे कर रहे हैं। कहता है ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, कहते हैं इनको सोशल सिक्योरिटी दी जाती है, पेंशन वगैरह पीएफ वगैरह इनको मिलता है, इनको कोई भी पीएफ पेंशन नहीं मिलता है। कैन फॉर्म ट्रेड यूनियन, मतलब इनका ग्रुप बना सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई स्कूल वगैरह में एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं, अब स्कूल ये बोल दे आपको शाम के छः बजे तक आपको क्या कर सक, आपको यहीं काम करना है, यहीं रहना है, तो हम क्या कर सकते हैं, सारा एक ग्रुप में खड़े हो सकते हैं और हम कह सकते हैं भाई हाँ नहीं करना है इतने बजे तक हमें। क्या ऐसा होता है इनफॉर्मल वर्कर्स में जो आपका दिहाड़ी पर जाते हैं या फिर ऐसे छोटे मोटे धंधे कर रहे हैं। उसके बाद कहता है are protected by the various laws, जो पक्की नौकरियाँ करते हैं उनको कहते हैं बहुत सारे लॉज से कानून ने उनको सुरक्षा प्रोवाइड कर रखी है, ठीक है। मतलब इतने ही घंटे काम कराना है, इतने तो मिनिमम वेजेस मिलेंगे ही मिलेंगे, ये सब। फॉर्मल वर्कर्स जो है ना, पॉपुलेशन का दस परसेंट ही है हमारे यहाँ, नब्बे परसेंट जो है किसका है आपका इनफॉर्मल वर्कर्स हैं। इनको कोई भी लेबर लॉ जो है से प्रोटेक्ट नहीं किया हो कि इतने तो मिनिमम वेजेस मिलेंगे ही, ठीक है, ये सब। उसके बाद आता है इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स। कहते हैं it is a situation where percentage of workforce that in informal sector tends to rise. मतलब जो आपका <clears throat> इनफॉर्मल वर्कफोर्स जो है आपका बढ़ रहे हैं, इनफॉर्मल सेक्टर में जो है वो आपका ज़्यादा काम करने लग गए, क्योंकि फॉर्मल सेक्टर में पक्की नौकरियाँ तो है नहीं अब, वहाँ पर तो आपका टैलेंटेड ही इंसान जाएगा, ठीक है। कहता है रीज़न क्या है, restrictive labours law which promote contract hiring, मतलब कॉन्ट्रैक्ट वगैरह पे हायर करने लग गए, पक्की किसी को मिलती नहीं है। कहता है lack of opportunity in formal sector, और आपका फॉर्मल सेक्टर में जो है अपॉर्चुनिटी वगैरह बची नहीं है। उसके बाद कहता है अनएम्प्लॉयमेंट, कहता है people willing to work but not getting work, काम करना चाहते पर काम मिल नहीं रहा है। तो कहता है कितने टाइप का होता है, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, जब ज़रूरत से ज़्यादा वर्कर्स एक ही जगह काम कर रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक शॉप पर एक ही बंदे का काम है, वहाँ पर चार लगे हुए हैं, तो वो कहता है छुपी हुई बेरोजगारी है ये। उसके बाद कहता है सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, एक सीजन में काम करना, दूसरे सीजन में काम ही ना मिलना, दूसरे में खाली बैठे हैं, बेरोजगार बैठे हैं। उसके बाद एक दो और कर सकते हो आपकी एजुकेशनल अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब जिन लोगों के पास डिग्री है पर स्किल्स नहीं है, ठीक है, या फिर ओपन अनएम्प्लॉयमेंट, स्किल्स है पर काम नहीं है।
उसके बाद कहता है कॉजेज़ क्या है अनएम्प्लॉयमेंट का, कारण क्या है? क्योंकि स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ, मतलब आपका इकोनॉमिक ग्रोथ हो ही नहीं, प्रोडक्शन नहीं हो रहा, तो लोगों को काम कहाँ से मिलेगा। उसके बाद कहता है rapid growth of population, population जो है इतना स्पीडली बढ़ रही है, किस किस को काम दे हम। उसके बाद कहता है एग्रीकल्चर, एक सीजन में ही लोगों को काम मिलता है। उसके बाद कहता है लैक ऑफ इरीगेशन फैसिलिटीज़, जितना ज़्यादा एग्रीकल्चर में इरीगेशन कम होगा फिर आपका फसल कहाँ से होगी, काम कहाँ से मिलेगा। ज्वाइंट फैमिली सिस्टम, एक की जगह दस दस काम करते रहते हैं, ठीक है, ज्वाइंट ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में। लैक ऑफ स्किल्स, स्किल्स जो है वो कम है। Limited mobility of labour, mobility का मतलब होता है एक जगह से मूव करना। अगर मैं किसी लेबर को ये कहूँ गुजरात चला जा, ठीक है, वहाँ पर है आपका, वहाँ पर कर लो जाके काम, तो वो हमारे स्टेट से, हरियाणा से जाना ही नहीं चाहता, एक जगह से दूसरी जगह मूव ही नहीं करना चाहता इतनी दूर, ठीक है, क्या, क्योंकि इस ये सोच के कि मुझे वहाँ की लैंग्वेज समझ आएगी ये नहीं, ठीक है। उसके बाद कहता है लो सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट, जब तक आपका सेविंग कम है तो आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते, इन्वेस्ट नहीं करोगे प्रोडक्शन नहीं होगा, प्रोडक्शन नहीं करोगे तो आपका लोगों को काम नहीं मिलेगा। उसके बाद कहता है government and employment generation, government कैसे आपका एम्प्लॉयमेंट को जनरेट कर सकती है, तो दो टाइप की आपका टेक्नोलॉजी होती है, यूज लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी और एक होता है आपका कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, मशीन से काम कराना। कहता है जहाँ पर आपका बेरोजगार ज़्यादा है लोग, वहाँ पर आपको लेबर को ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। एजुकेशन रिफॉर्म्स, मतलब शिक्षा में सुधार लेके आओ कि लोगों को स्किल्स भी हो उनके साथ में, डिग्री डिग्री नहीं, नहीं तो अदरवाइज काम नहीं मिलेगा। इंक्रीज इन प्रोडक्शन, गवर्नमेंट को जगह जगह इंडस्ट्री वगैरह लगानी चाहिए, प्रोडक्शन को बढ़ाना चाहिए कि लोगों को काम मिले। एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम को भी स्टार्ट करना चाहिए, जैसे फॉर एग्जांपल आपका सौ दिन के लिए मनरेगा होती है, ये सब प्रोग्राम्स को क्या करना चाहिए आपका चलाना चाहिए कि लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले। अगर आपको समझ आया है मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू ज़रूर बताएं। Thank you so much. If your doubt remain you can ask me through the comment section. Thank you so much.